हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो पे। इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप अपने E-pahchan card में यानी ESI card में आधार को कैसे सीड कर सकते हैं, यानी कि लिंक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले गूगल के सर्च बॉक्स में जाएं और टाइप करें E S I C dot G O V dot in. Type करने के बाद ESIC का जो फर्स्ट वाला लिंक होगा उस पर क्लिक करें। लिंक करने के बाद आपको ESIC का ऑफिशियल होम पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसे क्रॉस कर दें। यहाँ पर आप देख सकते हैं IP और बेनिफिशियरी का लोगो। यहाँ पर आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद ओके पर क्लिक करें। इसके बाद आपका लॉगिन पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप अपना इंश्योरेंस नंबर, पासवर्ड और कैप्चा डालकर आप अपना लॉगिन कर सकते हैं। और जो लोग फर्स्ट टाइम इधर आए हैं तो वो पहले अपना साइन अप कर लें। साइन अप करने के लिए आपको कुछ बेसिक डिटेल्स डालना होगा, insurance number, date of birth, mobile number और कैप्चा डालकर आप अपना पासवर्ड जनरेट कर लें, क्योंकि जो फर्स्ट टाइम आए हैं उन्हें पासवर्ड जनरेट करना होगा। इसके लिए आपको पहले साइन अप करना होगा। जिन लोगों का साइन अप पहले से हो चुका है वो डायरेक्ट इस वीडियो को यहाँ पर स्किप कर दें और डायरेक्ट लॉगिन पोर्टल में लॉगिन कर लें। इसके बाद मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, ये वेरीफाई करने के बाद आप नया पासवर्ड अपना जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पर पासवर्ड सक्सेसफुली जनरेटेड हो गया है। आप यहाँ पर क्लिक here पर क्लिक करें तो वापस आपको लॉगिन पोर्टल पर ले जाएगा। अब जो पासवर्ड आप जनरेट किए हैं, इंश्योरेंस नंबर अपना यूज़र नेम में डालें और पासवर्ड जो जनरेट किए हैं वो यहाँ पर इंटर करें। इसके बाद कैप्चा डालकर लॉगिन कर लें। अब आप देखेंगे आपके राइट लेफ्ट साइड में सबसे नीचे आपको Aadhaar seeding for IP and beneficiary का ऑप्शन दिख रहा होगा सबसे लास्ट में, उस पर आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको आपका डिटेल्स और आपके फैमिली मेंबर जो आपके डिपेंडेंट हैं उनका डिटेल्स आपको यहाँ पर शो होगा।
और सबसे उसके आगे में आप देखेंगे कि click here to seed Aadhaar, मतलब हर इंडिविजुअल के लिए उसके आगे में ये ब्लू कलर का लिंक में होगा, जिसे आप क्लिक करने के बाद आप उसमें आसानी से aadhar number डालकर वैलिडेट करके उसे सीड कर सकते हैं या लिंक कर सकते हैं। आप अभी देखेंगे आधार स्टेटस में सभी में लिखा हुआ है नीड टू सीड, मतलब अभी सीड करने की आवश्यकता है यहाँ पर। तो सबसे पहले फर्स्ट वाले लिंक पर क्लिक करते हैं ऊपर में इस नाम के आगे। अब आप देखेंगे कि उनका बेसिक डिटेल्स इधर शो होगा जिस पर क्लिक किए हैं आप। अब यहाँ पर उनका aadhar number इंटर करें। aadhar number इंटर करने के बाद यहाँ पर छोटा सा चेकबॉक्स होगा व्यू टर्म्स एंड कंडीशन पे, यहाँ टिक लगाकर गेट ओटीपी पर क्लिक कर दें। अब आपके फ़ोन पर जो आधार कार्ड से जुड़ा हुआ मोबाइल था उस पर एक ओटीपी प्राप्त होगा। उस ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करके आप वैलिडेट कर दें। इस तरह से आप देखेंगे कि जो आपका आधार स्टेटस में नीड टू सीड लिखा हुआ था अब वो सक्सेसफुली सीडेड लिखा हुआ मिलेगा। इस तरह से आप अपने अपना और अपने परिवार के सदस्यों का आधार सीड आसानी से घर बैठे ही कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। अब मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट्स के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।